हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टू माई चैनल आज मैं पराठा की रेसिपी शेयर कर रही हूं तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहले यहां मैं बॉयल आलू ले रही हूं मैश किया हुआ साथिया आटा हरी मिर्च धनिया पति और जीरा थोड़ी लाल मिर्च पाउडर और जिंजर पेस्ट ले रही हूं कर सूरी मेथी जो है इसको मैं हाथ से इरगड के डाल रही हूं उससे अच्छी खुश्बू आती है थोड़ी निम्बू का रस और टेस्ट के अकॉर्डिंग यह धनिया सीट्स है नॉर्मल जो धनिया होता है उसको मैं कूट ली हूं और डाली हूं एक चमच गी और अच्छी तरह इसको मिक्स करूंगे यह देखिए कितना बढ़िया मोईस्ट हो गया है अब मैं इस पर थोड़ा थोड़ा पानी डालूंगे पानी जो बहुत कि ग्रेवी की जरुवत नहीं आप इसे दही सलाद या चक्निक सॉस किसी चीज के साथ खा सकते हैं यह 10 मिनट मैं ढखने के लिए रखी थी ताकि उससे सॉफ्ट हो जाता है अब मैं एक करके रोटी तयार करूंगी तो मैं सुखे आटे में लपेट लेती हूं गोले को और अच्छी तरह बहुत प्रेशर नहीं दीजेगा थोड़ा लाइट प्रेशर जहीं इसको रोटी को बेलियेगा नहीं तो यह टूट जाएगा आलू की वज़े से यह देखे कितना बढ़ियां बन गया और मैं इसको बहुत पतला भी नहीं थोड़ा सा मोटा रखी हूं और तवा को गरम करने की लग रखी थी मैं इसको मीडियम फ्लेम पर थोड़ा दोनों साइट पलट पलट कर सेख लूँगी रोटी को और फिर मैं थोड़ा घी ले रही हूं आप यह पर ओईल या बटर भी ले सकते हैं मैं घी यूज़ कर रही हूं और दूसरी तरह भी मैं घी लगा कर अच्छी तरह थोड़ा सा भूरा रंग होने तक सेख लूँगी लो फ्लेम मीडियम फ्लेम कर सकते हैं यह देखिए बढ़िया कलर भी आगया और बहुत अच्छे सेख गया है तो मैं इसको प्लेट में निकाल लेती हूं अब यह रेडी है फ्रेंड आप इसको टि हो जाता कुछ नहीं बहुत अच्छी है अब चलिए मैं दुसरी रेसेपी शेयर कर रही हूं जो है गार्लिक लसुन पराटा यहां मैं आटा ले रही हूं आटा में एक चमच तेल लूँगी और लसुन पिसा हुआ है टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक लेनेंगे फ्रेंड य जिससे लसुन का जो पेस्ट है उसकी खुश्बू बहुत अच्छी आने लगती है तो मैं गरम पानी से इसको करी बस थोड़ा ओईल लगा कर कवर करते थोड़े देर के लिए रख दूंगे जिससे सॉफ्ट हो जा तब तक यहां मैं गार्लिक बटर रेडी कर रही हूं बढ़ी बनाएंगे मतलब थोड़ा पतला भी करेंगे और काफी बड़ा भी करेंगे यह बहुत जल्दी बनने वाली है तो आप बिना सोचे यह रेसेपी भी बना सकते हैं ऑफिस जाने के लिए या टिफिन में या घर पे खाने के लिए यह जो गार्लिक बटर है इसको मैं मैं spread कर रहे हूं इसके उपर बहुत अच्छे से spread करेंगे और सुखा आटा डाल रही हूं और एक प्लेट्स को मैं इसको फोल्ड करूँगे एक बाब एक बाब नीचे की तरह इसको मैं फोल्ड करूँगे और थोड़ा दबा भी लूँगे जिससे की वह खुले नहीं अब मैं इसको भी सुखे हुए आटा के हल्प से रोटी गुन लोगी यह बहुत पतला नहीं होता है इसको थोड़ा मोटा ही रखेंगे ताकि बटर और गार्ली की बहुत अच्छी टेस्ट आ सके तवा मैं अल्रेडी गरम करने के लिए रखी हूँ तो यह रोटी भी बेल गया बहुत बढ़िया टेस्ट आती है इसको भी आप ट्राइ जरूर कीज़ेगा बहुत जल्दी बनने वाली है तो आप सबजी का जंजट दूर है बस पराठा के साथ खा सकते को इसके साथ किसी चीज की भी जरूवत नहीं है यहां मैं राइता रखी हूँ लेकिन राइता की बहुत अच्छी है अब मैं आगली रोटी की पराठे की रसेपी शेयर कर रहे हूं जो टमेटो का है पर मैं इसमें बहुत सारे चीज आड़ करूंगी तो चलिए स्टार्ट करते हैं यहां एक फ्राइपैन में मैं आईल डाल रहे हूं और साथी यहां पे जीरा और कसूरी म मेती डाल रहे हूं जिससे बहुत अच्छी खुश्बू आती है अब यहां पर कटे हुए प्याज है वह भी डाल रहे हूं अब थोड़ा सा इसको सॉफ्ट होने तक फ्राइ कर लूँगे ज्यादा फ्राइ करने की जरूवती बस थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए यहां में ट टेस्ट के अकॉर्डिंग लाल मिर्च पॉडर हल्दी पॉडर डाल रहे हूं यहां फ्लेम को लो रखेंगे थोड़ा नमक थाकि जो है टमाटर बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो जाए इसको मैं मैश करूँगी तो इसलिए बहुत अच्छे से मैं इसको टमाटर को मैश करू यह देखिए कितना बढ़ियां सही है एक चटनी के जैसा यह बन गया है इसको ठंडा करूंगी और ठंडा होने के बाद इसमें बस एक कप आटा डाल रहे हूं और मेती फ्रेंड या मैं मेती पत्ती ले रहे हूं आप चाहे तो धनिया पत्ती या सोया पत्ती अपने पसंद अब मैं इसको जस्त चार पार्ट में डिवाइट कर लेती हूं और एक एक करकर सुख्य आटा लगाकर में रोटी को बेल लूँगी फ्रेंड यहां पर जो बेलने उसको ज्यादा प्रशर नहीं दीजेगा नहीं तो रोटी है वो टूट जाती है तो बस हलकी हाथों से इसक लूँगी यहां पर भी मैं बस दोनों तरफ उलट पलट करके अच्छी तरह सेख लेती हूं अच्छी कलर आनी चाहिए अब मैं यहां पर भी घी यूज कर रहें फ्रेंड आप सर्सो तेल भी लगा सकते बहुत अच्छा टेस्ट आता सर्सो तेल की पराठे भी अब यह दो टिफिन बॉक्स या बच्चों के लिए या अपने लिए भी टिफिन में ले जा सकते हैं इसके लिए भी कोई ग्रेवी की जरुवत नहीं है आप जस्ट सालड या राइता चटनी सॉस किसी के साथ भी खा सकते हैं अब मैं अगली रेसेपी के तरफ जा रही हूँ यह भी रेसेपी बहुत जल्दी बनने वाली है दही मसाला पराठा यहां मैं दही ले रही हूँ दही के साथ मैं यहां पर अजवाइन थोड़ा चाट मसाला लाल मिर्च पाउडर और हल्दी पाउडर ले रही हूँ दो चमच मसाला डाल लीजो और बहुत बारिक कटा हुआ प्याज डाल ले प्याज अगर आप ना खाय तो स्किप कर सकते हैं थोड़ा गार्लिक पेस्ट डाल कर मैं इसको मिक्स कर लीए अब मैं यहाँ पर आटा ले रही हूँ अफ्रण यहाँ पर पानी की जरुवत ऐसे तो मैं डाल रही हूँ अगर आपको नहीं लगता तो आप नहीं आप दही भी डाल सकते हैं और अच्छी तरह इसको भी मैं गून लेती हूँ और जस पांच मिनट के लिए इसको नरम होने के लिए रखेंगे नॉर्मल में फ्रीज में जरुवत नहीं रखने के लिए अब म मैं सुखे हुए आटा में इसको लपेट के रोटी को गोल बेल लेती हूँ तो यह भी बहुत जल्दी बनने वाली है और बच्चों को भी पसंद आएगी बड़ों को भी पसंद आएगी आप एनी टाइम यह रोटी बना सकते हैं अब यह तवा मैं अलड़ी गरम कर रही और मैं तवे पर डालकर दोनों साइड से एक अक मिनट करके मैं बार्बा पलटकर अच्छे तरह सेक लूँगी सेक लेने के बाद मैं यह पर घी लगा लूँगी घी लगा कर दोनों साइड अच्छे तरह मैं पका लेती हूँ ताकि रोटी अंदर से भी पक जाए फ्लेम को ये जितनी चार रोटी पराटे की रेसेपी शेयर की हूँ थांक्स फूर वाचिंग